और बिमार हुए और बिमारी के दौरान अबू आहे वे थे। कहा जाता था पहले कि बिमार उजो तो पहडों पर चले Bogता और बिमारी आधू दूर होती है। अबू आहे वे थे। इस राजस्थान प्रवास के दौरान उनकी मुलाकात खेतड़ you king king so वो मुलाकात का लंतर में बहुत अच्छी दोस्ती के अंदर बदलती है। और खेतडी महराजा अजीत सिंग ने सुझाओ दिया उन्हें कि महराज भी विदी सानन जी आपको इस समयलन में भाग लेना चाहिए और भारतिये परंपरा दुनिया के सामने आने ही चाहिए। पर उन्हें का सर एक बात मेरी थोड़ी और मानी कि हाँ, कि सर वी विदी सानन्द थोड़ा नाम लंबा हो जाता है। बुला नहीं जाएगा सर। थोड़ा नाम चेंज कीजिए। एक नया नाम दिया गया है विवेक अनन्द। थोड़ा सरल नाम था। दारेक्ट सन्यासी किसी चवी उपस्तित करता था। जब खेतड़ी परवास पर थे तो एक दिन अजीत सिंग जी के साथ में उनके राजदरबार के अंदर जा रहे थे उनके रॉयल कोट के अंदर अजीत सिंग जी ने कहा कि स्वामी जी आपको हमारे दरबार में आना चाहिए हमारे अन्य जो लोग हैं उमक से बातचित की जा जानी चाहिए जब जा रहे थे तो अजीत सिंग जी ने कहा आगि सार हमारे एक और परंपरा है कि हम ओईल कोट में जब भी जाते हं नंगे सर नहीं जाते हैं आपको सर सर पे कुछ पगड़ी बगड़ा रख लेनी चाहिए, अजीत सिंग जी ने उनको वो भगवाँ पगड़ी परदान किये, कालांतर में विवेकानंद जी की मुख्य ड्रेस बन गई होगी, हम मैंसे तमाम लगों ने उनकी बिना पगड़ी की कोई फोटो नहीं देख सिकागो धर्म समेलन में उनको भेजने वाले खेतरी महरजा अजीत सिंग थे, क्याते हैं वो बाते हैं कि सुनने पर बासन दिया था, नहीं नहीं, वो भारतीय संस्कृति की बारे में बोल रहे थे, वो बता रहे थे कि हम उस महान संस्कृति से बिलोंग करते हैं, जहां पर और बाहर से जो भी आया वो हम आके मिल गया था, उन्होंने कहा कि मुझे इस बात पर बड़ा गर्व है कि यहुदियों को जब पूरी दुनिया से सताया गया तो हमारे देस के अंदर आके उनको पनाह मिली, मुझे इस बात का भी बहुत गर्व है कि इरान के उन महन और चौर यह दी आप कहीं पर ढूंडो गया तो भारती यह संस्कृति के इंदर आपको जा के मिलेगा और लोग उनकी बातों से बाकादव परभावित हुए, सबसे बड़ी बात यह थी, और उनको डेली कहा गया कि आप बोली, डेली उनसे बासन करवाए गये थे वहां प वेदांत समाज की स्तापना करते हैं, वेदांत वोई उपनी सद, उपनी सद पे खूब बल दिया करते हैं, तो वेदांत समाज की स्तापना करते हैं, लिख लो, वे इसाई, जो कभी कलकत्ता में, वे इसाई मिस्नरी, जाद आच्छा सब्द बलू थो में, वे इसाई मिस्न जो कलकत्ता में कभी हिंदुओं को इसाई बना रहे थे उनके ही गड़ में एक उनकी लड़की को हिंदू बनाकर बाकियों को हिंदू बनाने का कारेकरम शुरू करने का यह जो फेसला था ना स्वामी विवेकनन्द का यह अंग्रेजों के दार पर सिधी चोठ थी कि अब हम वेसाई करेंगे जैसा तुम करते हो तुम मिस्नरी हो अब हमारा मिसन यही काम करेगा आज भी एदी विद्यसों के इंदर भगवां कपड़े पनेवे एकदम गोरी चक्ति चमडी के लोग हरे रामा हरे कृष्णा गाते भी मिल जाते हैं तो उनका एक बड़ा कारण विवेकानन जैसे सन्यासी हुए है जिन्होंने उन देसों में घूम घूम कर उस सन्यास की परंपरा को उस प्राचिन व्यदान्त परंपरा को पुनर जिवित किया था बताया था उन लोगों को कि इसमें जो अध्यात्मिक सांती है वो कहीं नही है तो रामकृष्ण मिशन का मुख्याले प्रमुक मुख्याले तो वेलूर था अलंकी बाद में इसका एक मुख्याले और खोला गया था हिमाचल में पड़ता है तो हिमाचल प्रदेश के अलमोरा नाम की जगह पर इसका एक कारले और खोला गया एक लाइन और लिख लो फ